HyperOS update के बारे में तो आपने यहाँ पर सुना ही होगा, लेकिन आप लोगों को भी ये डाउट होगा अगर आप लोग मेरी तरह Poco X3 Pro smartphone है वो यूज़ करते हो, क्या इसके अंदर आपको फ्यूचर में Android 14 based HyperOS 1.0 का जो अपडेट है वो मिलेगा या फिर नहीं, और अगर ये अपडेट है वो रोल आउट किया जाएगा तो कौन सी डेट को या फिर कौन से मंथ के अंदर अपडेट है वो रिलीज हो सकता है, और अपडेट की साइज कौन सी कितनी होगी और कौन कौन से नए फीचर्स को यहाँ पर ऐड किया जाएगा। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। वीडियो अगर आप लोगों को ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, और चैनल पे अगर आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ये अपडेट आता है तो फीचर के रिगार्डिंग आपको वीडियो हमारे चैनल पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। तो गाइस जितना जो फोन है ना वो पुराना हो जाता है, अपडेट उसके अंदर उतने ही लेट और उतने ही कम देखने को मिलते हैं। तो HyperOS ग्लोबल का ये वाला शेड्यूल है वो आप लोग देख सकते हो। कोई टाइम था जहां पर MIUI 13 update का शेड्यूल है वो आता था तो Poco X3 Pro का नेम है वो पोको के स्मार्टफोन के अंदर सबसे ऊपर देखने को मिलता था, लेकिन HyperOS update के अंदर कहीं पे भी आपको पोको का एक भी स्मार्टफोन का नेम है वो नहीं मिलता है। अब भले ही ये वाला जो शेड्यूल है वो ग्लोबल का है, लेकिन देख लेना इंडिया के लिए जब भी शेड्यूल आएगा ना, वैसे आएगा नहीं आएगा इसके बारे में भी पता नहीं है, लेकिन आ जाता है ना तो भी आपको Poco X3 Pro का नेम है वो काफ़ी लास्ट देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं इसके अंदर अपडेट मिलेगा या फिर नहीं। तो आप लोग इस मेथड के जरिए पता लगा सकते हो क्या आपके स्मार्टफोन के लिए अपडेट मिलेगा या फिर नहीं। तो HyperOS अपडेटर का ये वाला ऐप है वो आप लोग अपने डिवाइस के अंदर डाउनलोड कर लेना। उसके बाद में सिंपली इसको ओपन कर सकते हो। ओपन करते टाइम ही आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि आपके स्मार्टफोन के अंदर HyperOS का अपडेट मिलेगा या फिर नहीं, और Android 14 update का अपडेट मिलेगा या फिर नहीं। तो अभी मेरे स्मार्टफोन के अंदर MIUI 13.0.3.0 का अपडेट है ना वो चल रहा है। अब ये चीज़ मैं आपको दिखा भी देता हूँ क्योंकि मदरबोर्ड की जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आ रही है, और अगर मैंने इस स्मार्टफोन के अंदर ये जो लेटेस्ट अपडेट का है उसको इंस्टॉल कर लिया ना तो फ़ोन का मदरबोर्ड है वहाँ पर डेड होने वाला है। लगभग 90% ये चीज़ है ना वहाँ पर कन्फर्म है। तो आप लोग देख सकते हो HyperOS का अपडेट है वो ज़रूर से देखने को मिलेगा Poco X3 Pro smartphone के अंदर, लेकिन Android 14 का अपडेट नहीं आएगा। अब इसके पीछे का रीजन ये है कि इसके अंदर दो एंड्रॉइड के बड़े अपडेट है वो ऑलरेडी आ चुके हैं। एंड्रॉइड 11 के साथ में ये जो अपडेट है वो प्री इंस्टॉल यहाँ पर आया था, उसके बाद में फ्यूचर में एंड्रॉइड 12 का अपडेट आ गया था और एंड्रॉइड 13 का अपडेट है वो भी यहाँ पर आ गया था, जिसको कि हम लोग अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल नहीं किए थे क्योंकि वही सेम मदरबोर्ड वाली यहाँ पर प्रॉब्लम है। तो देख सकते हो एंड्रॉइड 12 का जो अपडेट है वो इस डिवाइस के अंदर यहाँ पर चल रहा है। तो अगर आपको इस स्मार्टफोन के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। टेलीग्राम चैनल है उसको भी यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।